हाई फ्रेंड्स मेरे तुन आकपाल देगे आप लोग के लिए एक और निटिंग हेल्प कहले लेकर आई हूं कि बच्चों के स्वेटर में जो आप टॉप डॉण या जो गले से बनने वाले बनाते हैं उसमें जो है आप शौट रोज कैसे करेंगे या उसके गले के शेप आप कैसे देंगे बैक का इसा थोड़ा जादा फ्रेंट का इसा थोड़ा कम किस तरीके से बनाएंगे और जब हम short rose करते हैं इस तरीके से तो क्या फरक आता है sweater में यह आप वैसे खुद भी try कर सकते हैं देख सकते हैं अब देखेंगे यह मैंने बनाया हुआ है यह आप देखेंगे ऐसे है अब यह portion आप जब top down बनाते हो यह देखेंगे आप यह नीचे है आप कैसे आएगा यह ही चीज मैं आपको यहां पर help में बताने जारा हुआ कि छोटे बच्चों के जो sweaters हम बनाते हैं उसमें आप इस तरीके का technique इस तरीके से यूज कर सकते हैं तो आगे step बताया है तो चले देखते हैं कैसे बनाएंगे बेबी soft है यह अब इसमें मैंने जो है मैं आपको बता दूँ मैंने 4 mm की सलाई यूज की है याने की 9 number की सलाई यूज की है ठीक है है सीधा सीधे अब हमने क्या करना है सबसे पहले तो इसे डिवाइड करना है और उसके बाद इसकी नेक की शेट देनी अब हमने डिवाइड कैसे करना है मैं आपको थोड़ा सा पेपर पर यहां दिखा देती हूं अब देखें ये आपका इस तरीके से है ये बना रहे हैं आपका ठीक है ये दो तो आपको 6 और 6 हो गए फंदे यहाँ पे सेंटर में है 52 यहाँ से लेकर ऐसे यहाँ तक 52 है और ये पट्टी के फंदे 6 और 6 12 फंदे पट्टी के है अब हमने पहले तो इस तरीके से 4 जगा पे बढ़ाना होता है अब आपको डिवाइड कैसे करेंगे डिवाइड हमने वैसे तो हम 52 divided by 3 करते हैं अब यहां पर exactly 3 डिवाइड नहीं होगी तो हम क्या करेंगे हम 18 प्लस 18 प्लस 16 ठीक है यह आपका बैठेगा 52 यह आपका 52 बैठेगा अब आपने क्या करना है यहां पर मैं बीच में बढ़ाओंगी कैसे वो अलग तरीके से बताओंगी इस वाले में मैं आपको बहुत अलग तरीका बताने जा रही हूं जो मैं बढ़ाओंगी जो हम यहां पर बढ़ाते हैं तो यह फंदा मुझे नहीं मुझे सेंटर चाहिए तो अब मैं क्या करूंगी बैक साइड में अठारा रखूंगी यह हो गया अब यह जो अठारा है इसमें फ्रंट में यहां नौ और यहां नौ यानि कि 9 और 9 18 हो गया यह अब 16 बचा बाजू के तो 8 यहां और 8 यहां अब आप सोच रहोंगे कि बढ़ाऊंगी कहां पर वो मैं आपको अलग तरीके से बढ़ा रही हूँ तो इसलिए वैसा ही दिखाऊंगी आपको ठीक है अब आ जाती है इसके बाद की बारी कि अपने नेक का शेप कैसे देना है सोरी नेक का शेप कैसे देना है नेक का शेप देने के लिए जो हम यह बाजू होते हैं यहीं पर शेप देते हैं ठीक है तो करना क्या है अब यह आठ है तो आठ के लिए मैं क्या करूंगी 2 3 3 याने कि 3 फंदे 3 फंदे 2 फंदे 3 और 3 6 और 2 8 यहां भी उसी तरीके से 2 3 3 ठीक है अब जब मैंने बॉर्डर बना लिया बॉर्डर बनाने के बाद मैं यहां से चलूंगी यह आपका यहां से ऐसे चलूंगी और जहां पर बढ़ रहा होगा, वहां पर फंदा बढ़ाऊंगी, फिर यहां पर फंदा बढ़ाऊंगी, फिर यहां पर फंदा बढ़ाऊंगी, और दो वाले फंदे पर यह फंदा बढ़ाने के बाद दो फंदे बढ़ाऊंगी, अब यहां नहीं जाऊंगी, इसी दो फंद इक लाइन में बढ़ाना है और उस पे उलटी लाइन में नहीं बढ़ाना है इस चीज का ध्यान में आपको अभी बताओंगी ठीक है इसके बाद आपने क्या करना है फिर यहां से वापस गया फिर आप ऐसे गए तीन फंदों पे किये, फिर इस तीन फंदों से वापस गए, फिर आप इस वाले तीन फंदों पे गए, फिर यहां से वापस गए, इसके अगले वाले तीन फंदे पे, देख रहे हैं, और फिर इस तीन फंदों से वापस गए ऐसे, इस वाले तीन फंदे तक, अब इस तीन फंदे से पूरा आपने ऐसे गूम के इस तक जाना है, बढ़ाते वे हर बार हर सीधी लाइन में बढ़ाए जाएंगे, फंदे जहां जहां पर बढ़ाने का वो आएगा वो हमेशा रखना है, लेकिन बस आपने ऐसे करते वेisenain ूए, इस से क्या होगा, की बैक सेड की फंदे जाधा बनेगे और front के कम बनेगे तो आपको जो गले की एक शेप होती है ऐसी यह आ जाएगी अब देखे आपने यहाँ पे किस तरीके से करना पहले तो मैंने यह लिया ठीक है अब पहले तो इसकos यह हो गया है आपका पहला जहाँ पे आपने बढ़ाना है फिर आपका आठ फंद्द है यह आ गया फिर आपका दो दो चार पांच छे साथ आठ यह आ गया बाजू का और फिर नौ है दो दो चार पांच छे साथ आठ नौ और यह चेफंदे आपके पट्टी के अब अब आपने इस तरीके से यह वहां वहां लगा जहां पर आपने बड़ाना है अब हमने एजो दो वाजू है यहां पर शॉट्रोस करने है कि यहां पर यहां पर आपने रखा इसके बाद तीन एक दो तीन ये आपने रखा और ये तीन आटोमेटिकली हो गया अब यहां भी बाजू में ही आपने करने हैं अगर आपने इस साइड इस वाले पॉइंट के साइड में दो फंदे रखे तो इस वाले पॉइंट के साइड में भी दो ही रखने हैं ये और फि ज्यादा है मान के चलिए ंगत बारा फंदे हैं तो आप तीनग तीन गार्ष चार चार इस तरीके से भी घर कर सकते जाब किस तो यह आप के क्या करना यहाँ पर टालिएगर मैं ने डाला हुआ है अब मैं इसे बढ़ाऊंगी और आपको दिखाती हूँगे आप short rose किस तरीके से कर सकते हैं अब मैं थोड़ा सा पहले आपको यहां पर दिखा देती हूँ यह आपने ऐसे ठीक है यह आपका अब एक यह यहां पर दो फिर तीन फंदे फिर तीन फंदे यहां पर दो तीन फंदे तीन फंदे अब हम क्या कर रहे हैं अब हम यहां से जा रहे हैं ऐसे पहले ठीक है ऐसे जा रहे हैं पूरा जाते वे इस दो तक जा रहे हैं लेकिन जहां जहां पर हमने बढ़ाना है वहां वहां पर हम बढ़ाएंगे ज़रूर यानि कि यहाँ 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 हमने बढ़ाना है अब देखे कैसे यह आपका अब करना क्या है यहाँ से शुरू करेंगे यह तो आपके पट्टी के 6 फंदे ठीक है यह 6 अब यह 9 फंदे बनाने है यह बन गए आपके 9 फंदे ठीक है अब 9 फंदे बनाने के बाद यहाँ पर आपको बढ़ाना है बढ़ गया फिर से इसी को लेंगे ऐसे लेंगे और यहाँ से एक साइड में मैंने पैक से किया है एक साइड में आगे से कर रही हूं यह यह देखे फिर यह लेंगे और अब यहाँ पर हम यह 8 फंदे बनाएंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ यह देखे फिर आगे यहाँ पर जहाँ पर हमने बढ़ाना है एक्जेक्ली सेम बढ़ेगा जैसा यहाँ बढ़ाया नीचे का पहले उठाके इसमें डालेंगे आप इसे हम पहले बैक से बनाएंगे यह अगे नीची को उठाएंगे इस पर डालेंगे आप फ्रंट से बनाएंगे फिर इसे लेंगे आप यह बैक साइड के आपके 18 फंदे हैं जो हमने बनाने हैं सीधे यह देखिया आगे फिर से वही नीचे उठाया क्योंकि बढ़ाना इसमें डाला इसको बैक से बनाया आपने ऐसे यह लिया ऐसे फिर इसी को आपने फिर से उठाया ऐसे डाला और फ्रंट साइड से ऐसे एक तरफ मैं बैक साइड से कर रही हूँ एक तरफ फ्रंट साइड से अब आगे इदर अब हमने देखेंगे, अब देखिए यहाँ पे पहुँचे है, यह जो बाजू के हमने दो, तीन, तीन रखे थे, अब इन में से सिरफ ये दो फंदे आपने सीधे बनाने है, ऐसे, ठीक है, बना लिया, अब यहीं पे हमने पलट जाना, इसे उतारिएगा, यहीं पर पलटेंगे, अब यहां पर देखें मैं किस तरीके से करूँगी, अब मैंने इसे दागा ऐसे लेना है, यह देखेंगे, यह लिया, उतारा और इसे आगे की तरफ लिया, ठीक है, और फिर अपनी तरफ करके इसे बनाया, यानि कि यहां पर हमने से एक का दो कर दिया ठीक है ये उतारा अब आविएसली जो हमने बढ़ाए थे फंदे वो हमने उल्टे बनाने है ऐसे मैं अब हमने दूसरे बाजू के दो फंदों की तरफ जाना है यानि कि जो बैक सेट के 18 फंदे वो तो पहले बनाने हैं हमने ऐसे यह देखिए यह आपका आगया यह बाजू आगए यह हमने रखे देखेंगे अब दो तीन तीन अब इसमें से जो दो फंदे हैं वो बनाने हैं उल्टे यह उतारेंगे ऐसे और पलड़ जाएंगे अब देखें मैंने क्या किया है यहां पर दिखा रहे हूं आपको अभी हमने क्या किया कि पहले मैं यहां से पूरा यहां तक आई फिर मैं यहां से इस दो फंदों पर गई हूं अब मैं यहां से ऐसे जाओंगी पूरा इस तीन फं अब यह देखे यहां पर ऐसे लूँगी इसे और इसे उतारूँगी अब देखे इसे लिया यहां की तरफ और बैक किया ऐसे अब देखे क्या करना है ऐसे लिया और यह बना दिया इसे क्या हुआ कि आपका यह यहां पर एक फंदा एक्स्ट्रा हो गया यानि कि बढ़ गया वह मैं बाद में बता रही हूं आपको कैसे करेंगे अब यह बनाया यह बनाया और यह बनाया अब देखे करना क्या है आपने जब यह उतारा और यह बड़े हूए यह बड़े हुएं अब यह बड़े हुए हूं आप आप क्या करेंगे अब आप इसको उतारेंगे क्योंकि हमने पहले अलग जगा पर रखा था और exactly इसके center में ऐसे लगाएंगे क्यूंकि यही हमने center exactly लेते वे जाना है ठीक है यह बढ़ाया अब यहीं जो center यह दिख रहा है यह यह लिया ऐसे इसे बढ़ाया फिर लिया ऐसे और इसको फ्रंट की तरफ से आपने ऐसे बढ़ाया यह यह जो दो बढ़ा रहे ना इन ही के सेंटर में बढ़ाना है इस चीज़ का ध्यान जरूर रखिएगा बढ़ाते वे अब यहां से यह फंदे इस तीन फंदों तक बनाते वे जाएंगे जहां पर बढ़ाना है वहां पर हमने बढ़ाना ही है लेकिन वह बढ़ा हुआ एक्जेक्ली सेम जगा पर कीज़ेगा ताकि वह अच्छा दिखे आप देखिए हम बढ़ाते वे गए आप बढ़ाने का तेल अपनी साब से भी रख सकते हैं अब यहां पर पट्टी में माने सीधे पंदे करने थे किये नहीं तो अब यह देखेगा यह मैं बनाती हुई गई हूँ यहां पर पहले मैं देखूंगी यह है जहां पर आमने एक के दो किये थे तो इसके सेंटर में करना है तो इसे उतारेंगे इस चीज़ का ध्यान रखेगा क्योंकि पहली बार में ही आपने ध्यान रखना है बाकी तो अपने आप होता जाएगा और यहां पर यह सेंटर में लगाना है अब क्या करना है यह बनेगा अब यह ऐसे इससे लिए यह बनाया फिर यह ऐसे और इसे बनाया कि अब यह फंदे हमने बनाने है यह आपके देखेंगे यह यह बना अब जो यह आपने यह देखेंगे अप एक के दो किये थे देखें इस तरीके से किया था इसमें हमने इन दोनों को इकठे बनाना है और फिर यहां से तीन फंदे बनाना है एक दो तीन और इसे उतार देना है पलट लीजिए फिर आपने ऐसे लिया और इसे आगे कर दिया और फिर अपनी तरफ करके इन्हें सब फंदों को उल्टा बनाना है कहां तक यहां के इस वाली बाजू के तीन तक यह ठीक है इस वाले पॉइंट तक अब यह देखिए आप यहां पर पहुंचे हैं तो यह आपने जो एक के दो किये थे इन दोनों को ही आपने ऐसे लेना है और बनाना है अब यहां से तीन फंदे लेंगे एक दो तीन और इसे उतार देंगे पलट लीजे फिर वही ऐसे लिया यह बनाया फिर इने बनाया यह मैं इसलिए करती हूं ताकि यहां और यहां में गैप न रहे इसलिए आप इसे करते हैं यह देखिए अधरवाइस यहां गैप आजाएगा अभी यहां पर गैप नहीं दिखेगा आपको अब यहां पर पहुंचे हम यह दो फंदे हमने बढ़ाए हैं तो एक्जेक्टी इनी के सेंटर में हमने बढ़ाना देख रहे हैं तो यह लिए आपने ऐसे फिर लिया आपने और ऐसे फिर यह सारे फंदे बनाएं कि यह देखेगा यह जो दो फंदे हैं यहां पर यही बढ़े हैं कि सेंटर का अपने आप ही आ जाएगा इस तरीके से यह लिया ऐसे इसे बनाया फिर लिया ऐसे और यहां से बनाया फिर यह बनाया एक दो तीन चार पांच छे अब जो यह दो आपने लिये थे इन्हें आपने ऐसे सीधा ही बनाया आना है और यह तीन फंदे भी लेने हैं एक दो तीन यह उतार दीज़ें इस आपां पाल बदाएंगे पल्ट लीजेए वैसे तो यह आप उतारेंगे नहीं क्योंकि यह आपको उतारना नहीं है यह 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 आप अपनी तरफ फिर ये फंदे ओल्टे अब इस वाले तीन तक हम इसी तरीके से करेंगे अब आप यह देखिए यहां पर आये हम यह जो दो आपने एक के जो दो कर रहे थे उन्हें आपने ऐसे दोनों को लेकर हुन्टा बनाना है अब यह तीन पंदे हमने इसमें लेने है एक, दो, तीन और यहीं पर नफ़े पलट लेना है अब हम पूरा यहां तक जाएंगे, जहां जहां बढ़ा रहे हैं, यहां भी बढ़ाना है, वहां बढ़ाते वे पूरा वहां तक जाएंगे, तो इसको आपने फिर से वही ऐसे लेना है, फिर यह बनाया आपने, यह देखिएगा, यहां पर बढ़ रहा है, तो यही पर बढ़ेगा, यह लेंगे ऐसे, यह, फिर लेना है ऐसे, यहां से, यह सारे फंदे हमने बनाने है, बैक के फंदे है, अब यह देखिए हम यहां पर आ गए हैं, तो इन दोनों को तो आपने दो का एक करना है, जैसे कर रहे थे हम, अब यहां पर हमने फंदे बढ़ाने है, यह 2, 2, 4, 2, 6 फंदे तो आपके पट्टी के है, दो, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, इससे पहले बढ़ाना था न, क्यूंकि यहां पर हमने अभी तक बढ़ानी है, अब आपने क्या करना है इसे लेना है ऐसे बैक साइट से बढ़ाईएगा अगेन लेंगे ऐसे और यहां से ठीक है यह बढ़ा दिया फिर यह फंदे बनाने अब मैं आपको भी दिखाती हूं पहले कि फरक क्या आया आपका इस तरीके से शौट रोज करने में यह देखें यह देखें यह बैक का पॉर्शन जादा बना है फ्रेंट का पॉर्शन ना के वराबर है जब आप इसे इस तरीके से रखोगे तो क्या होगा कि बैक का पॉर्शन ओपर जाएगा और फ्रेंट का नीचे आएगा तो यह आपका गले की शेप आजाएगी आप इसमें दो-तीन चीज़े आपको बताना चाहूंगी यहीं पिटिप्स देना चाहूंगी आप लोगों को कि मान लीजे आपने इस से जादा थोड़ा सा गला और डीप रखना है यानि कि फ्रंट का जो गला है और डीप रखना है तो आपने यहां पर जो इस शौट रोज हम कर रहे हैं वो जादा करने हैं इस चीज का आपने ध्यान रखना है तो आप बच्चे के स्वेटर में इस तरीके से जो है शौट रोज से गले की शेप जो टॉप डाउन बनाते हैं वो दे सकते हैं तो चले फिर बनाईए लाइक चैन सब्सक्राइब जरू कीज़ेगा मेरे सारी चैनल को और बेल आइकन को दबाना मत बूलिए ताकि जो भी मैं नहीं चीज़े आप लोगों के लिए डालती हूं वो आप तक तभी आएगी जब आपने बेल आइकन को दबा के रखा होगा